दोस्तों, कहा जाता है कि अगर आदमी का काम ना बिगाड़ सको तो उसका नाम बिगाड़ो। America यही कर रहा था। दो तीन दिन पहले अडानी को लेकर रिपोर्ट आई थी कि साहब जांच पड़ताल चल रही है, अडानी साहब रिश्वत देते हैं। तो मान्यवर, तब भी हमने कहा था America कितनी भी कोशिशें कर लें, ना तो अडानी का नाम और ना ही उनका काम, दोनों ही अब America की औकात से औकात से परे हो चले हैं। श्रीमान, हम घमंड भरी बात नहीं कर रहे हैं, जमीनी वास्तविकता आपको बता रहे हैं। दोस्तों, भारत के पूर्वी तट पर गोपालपुर उड़ीसा में बंदरगाह है जो सपोर्जी पालोजी ग्रुप ने डेवलप किया है। लॉस मेकिंग पोर्ट था, इस पर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया, ऑपरेशन में लेके आए और बढ़िया प्रॉफिट कमाने लगे। तो सपोर्जी पालोजी का यही धंधा है। तो अब उन्होंने कहा है कि ये जो पोर्ट है बढ़िया हो गया है तो बेच के निकल लो। तो काफी अच्छे प्रॉफिट पर, enterprise value पर उन्होंने अपना ये पोर्ट, Adani Ports को बेच दिया है। करीबन 3080 करोड़ की enterprise value पर सौदा हुआ है। Adani Ports ने पंचानवे फीसदी हिस्सेदारी इस पोर्ट में ले ली है। श्रीमान ध्यान दीजिए, अभी तक भारत का जो पश्चिमी तट है वो ज्यादा डेवलप है। अधिकांश पोर्ट गुजरात में है, मुंबई में है। तो यदि पूर्वी भारत का विकास करना है तो वो बिना पोर्ट के तो होगा नहीं। तो Gopalpur Port से अब अडानी साहब यही कर रहे हैं। स्वाभाविक है, अब पूर्वी भारत की प्रगति होगी तो उसका इनडायरेक्ट बेनिफिट Adani Ports के माध्यम से कमाया जा सकता है। यहाँ पर दोस्तों ये मत सोचिएगा कि ये खबर आ गई इसके बाद अब खबरों का सिलसिला खत्म हो जाएगा, तो मान्यवर ऐसा नहीं होने वाला है। नीचे तमिलनाडु में तूतीकोरिन प्रोजेक्ट है, वो जो पोर्ट है उसके लिए भी डील चल रही है। इस बात की संभावना है कि वो बड़ा प्रोजेक्ट है, सात हजार करोड़ का पोर्ट है, उसमें भी Adani Ports हिस्सेदारी ले ले। अब यदि आप सोच रहे हो कि Adani Ports में हम भी निवेश कर लें, तो उसके पहले डिस्क्लेमर है महोदय कि हमारे क्लाइंट्स की अडानी ग्रुप कंपनियों में निवेश रहता है, Adani Ports में भी हो सकता है। इसलिए इस वीडियो के माध्यम से हम खरीदने बेचने की राइट ऑफ रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं। परंतु दोस्तों, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, आप स्वयं देख लीजिए। Adani Ports के चार्ट पर बहुत अच्छी राउंडिंग बॉटम बन रही है। अभी 1300 के लेवल पर है, ऊपर 1350 का रेजिस्टेंस है। अगर वो पार हुआ तो ये 1500 के लेवल को भी टच कर सकता है। अब आप में से जो हमारे विद्यार्थी हैं Adani Ports खेल रहे हैं, वो मान्यवर 1200 का या 1190 का, 1180 का स्टॉप लॉस जरूर रखिएगा। चला हुआ स्टॉक है, हमें फालतू में ट्रैप नहीं होना। अगर 1180 के नीचे बंदी आए तो आप टुकड़ों में हल्का होने के बारे में भी सोच सकते हैं। और महोदय आपको लगे कि Adani Ports चल गया, हमें नहीं खरीदना, तो श्रीमान ये अडानी पोर्ट है, जल्दी ही अडानी एयरपोर्ट भी लिस्ट होगा Share Market में। अडानी एयरपोर्ट्स को लेकर भी ऐसी ही खबरें आएंगी अखबारों में। तो अडानी एयरपोर्ट अभी समाहित है अडानी एंटरप्राइजेस में। तो आपको Adani Ports नहीं समझ रहा है, आप अडानी एंटरप्राइजेस देख लीजिए। तो कहने का मुद्दा यह है श्रीमान कि ये जो निवेश की कला है वो एक बार सीख लीजिए। अखबार पढ़ के खरीदने आएंगे तो कभी उछाल में तो कभी गिरावट में, एक ना एक तरफ कपटे जाएंगे। आपको न सिर्फ निवेश का निर्णय लेना है बल्कि उसको मैनेज भी करना है, गलत पड़ने पर सुनिश्चित भी करना है कि आपका पैसा बर्बाद ना हो, बल्कि उल्टा आप उससे प्रॉफिट कमा सकें, वो भी स्टॉप लॉस हिट होने के बाद। तो मान्यवर, यदि आप ये कलाएं सीखने में रुचि रखते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके अभी के अभी अपना पसंदीदा Atmanirbhar Investor फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा।